हलो एवरिवन बेलकम प्रेक टू मैं चैनल किसंगन जिले का जो बारक को कॉंसलिंग हुआ था पंचायत नियोजनिकाई का तो उसका पूरा जो है चैनीतों का सुछी आ गया है तो इसमें सामानने विशह पे जिनका हुआ था उनका भी और उर्दू का दोनों का साथ साथ में है बस लिखा हुआ है इसमें कि कि इनका मतलब सामानने में चैन हुआ है और कि इनका उर्दू विशह में तो मुहमद नूर आलम इनका सामानने में जेनरल में चैन हुआ है यूर कैटेगरी है इनका 67.78 इनका जो है टोटल परसेंटेज है इसके बाद मुहमद नफीश आलम इनका उर्दू में चैन हुआ है BC के हैं और 71.167 इनका टोटल मेरिट जो था वो बन रहा था फिर दूसरे पंचायत का है क्योंकि बहुत सारे पंचायत का हुआ एक व्लॉग का इसके बाद दिघल बैंक नाम है प्रखंड का जिसमें जागीर पदमपूर का है भवेश कुमार सीका जेनरल विशय के लिए हुआ है EBC में है 75.18 परसेंट इनका पूरा मेरिट है इसके बाद मुहम्मद सहवाज आलम इनका EWS उर्दू में हुआ है 67.83 परसेंटिक का है इसके बाद है ग्राम पंचायत राज करु आमनी मुहम्मद वसीम रजा मुहम्मद तमीज उद्दी उर्दू में हुआ है और टोटल परसेंटेज इनका 77.77 परसेंट है इनका इसके बाद है मती उर्राम रहमान इनका सामाने विशय में हुआ है 77.34 परसेंटेज देख लीजेगा साइड में परसेंटेज लेखा हुआ है इसके बाद है राज आठ गचिया गाओं का नाम है पंचायत का जिसमें नवीन रजा का हुआ है जेनरल विशय के लिए यूर कैटेगरी है और 69.72 है बिजेंदर कस्यप का हुआ है इनका भी जेनरल विशय के लिए हुआ है EWS में 60 परसेंट तो बहुत जगा कम परसेंट प है बहुत ज्यादा परसेंट पर चैन हुआ है सुएव आलन आलम यूर में इनका भी हुआ है 72.94 इससे क्या होता है कि एक डाटा आप लोगों को मिल जाएगा नेक्स्ट काउंसलिंग में इन लोगों को चाटके ही आप लोग अपना चैन करिये का कि हमें कहां जाना चाहिए इसके बाद है टिंकू कुमार सिन्ना इनका यूर में हुआ है 70.30 एक ही लोका यहां पर हो सकता है एक ही सीट रहो इसके बाद है लोहा गारा पंचायत का नाम मुखम्द सहनवाज आलम सामान्य के लिए हुआ है समान्य विश्य के लिए राहुल कुमार का 72.1 का है एक्का 71.20 इसके बाद है मुखमद मुझपर सबा उनका भी जिनरल के लिए हुआ है 69.79 इसके बाद है पथर चट्टी मुखमद इफ्तखार आलम 71.25 इसके बाद है पत्थर गटी का मुहम्मद इफ्तखार आलम इसके बाद है ग्राम पंचायत राज दिघल बैंक का मुहम्मद नूर बावु दुलारी कुमारी और मुहम्मद मुन्तीज दानिश्वर इसके बाद है लास्ट है तारावारी का अंजना प्रवीन तो इतने लोगों का चैन जो है वो हो पाया है इस ब्लॉक की अंतरगत दिघल बैंक जो ब्लॉक है इसकी अंतरगत जितने भी पंचाय थे इसके अलावा और भी डाटा इसका आया है कि संगंजीले का और कहीं का भी और आता है तो मैं एक एक करके आप लगों से शेयर करूंगी तो चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा साथ में वेल आइकोन को प्रेस कर लीजेगा ताकि जब भी नया वीडियो आएगा नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा वीडियो पसंद तो लाइक करें हमारे शाद बने रहे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद